नमस्कार, मैं Satyendra Kumar, government ITI college Bansi, district Banda में टीचर हूं और आप सभी छात्रों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel ITI 360 degrees में। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं चार आप लोगों को NCVT exam जो अगस्त में होने वाला है उससे संबंधित चार अपडेट देने वाला हूं और ये चारों अपडेट जो हैं वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं सभी स्टूडेंट के लिए जो 2022 अगस्त 2022 के NCVT का एग्ज़ाम देने वाला है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले मैं आपको अपडेट दिखा देता हूं कि जो NCVT का लेटर है इसमें मैं एक अपडेट आप लोगों के लिए पहले भी बना चुका हूं कि आप लोगों का जो CBT paper है वो दो पेपर होने हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं CBT के जो हैं वो एक पेपर होगा और साथ में जो ऑफलाइन भी एक पेपर होगा। टोटल जितने भी ट्रेड के स्टूडेंट हैं सबके दो पेपर होने वाले हैं, चाहे वो फर्स्ट ईयर के हों चाहे सेकेंड ईयर के हो चाहे किसी ट्रेड के हों, दो पेपर होंगे। पहला पेपर होगा ऑफलाइन पेपर होगा और जिसको हम प्रैक्टिकल बोलते हैं, प्रैक्टिकल है। प्रैक्टिकल कब है? 1 अगस्त से 5 अगस्त के बीच में आप लोगों का प्रैक्टिकल है। दूसरा जो एग्ज़ाम होने वाला है वो ऑनलाइन CBT exam होगा। CBT exam में एक ही एग्ज़ाम होगा, 2 घंटे का ये एग्ज़ाम होगा, तो 2 घंटे का होगा, एक ही दिन में आप लोगों का हो जाएगा 2 आवर्स में। और इसमें क्या क्या आएगा तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, जो टेक्निकल वाले बच्चे हैं, जो इंजीनियरिंग ट्रेड के हैं, उनके 38 क्वेश्चन थ्योरी से, 6 क्वेश्चन वर्कशॉप से, 6 क्वेश्चन Engineering Drawing से, 6 क्वेश्चन जो है वो 25 क्वेश्चन वो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल से। टोटल जो है 75 क्वेश्चन होंगे, 150 मार्क्स होंगे और आपका 2 घंटे का जो है वो समय मिलेगा। जो नॉन टेक्निकल वाले बच्चे हैं, नॉन इंजीनियरिंग वाले हैं, उनके थ्योरी से 50, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल से 25 होंगे। तो पहली अपडेट आप लोग समझ गए कि टोटल आपके दो पेपर होंगे, एक पेपर आपका ऑफलाइन होगा, एक पेपर ऑफलाइन होगा कॉलेज में होगा और उसका नाम है प्रैक्टिकल। प्रैक्टिकल जो है वो 250 नंबर का होता है। दूसरा जो पेपर होगा वो ऑनलाइन होगा और ऑनलाइन जो है वो CBT होगा, जिसमें मैंने आपको बता ही दिया क्या आने वाला है। इंजीनियरिंग ट्रेड में ये आएगा और नॉन इंजीनियरिंग में ये आएगा। तो पहली ये अपडेट है और दूसरी अपडेट पे मूव करते हैं। दूसरी अपडेट क्या है? देखिए, दूसरी जो अपडेट है वो ये है कि CBT की जो फ़ीस है वो जमा करने का जो लास्ट डेट है वो 24/6/2022 से 5/7/2022 है। ये तो लास्ट डेट है जमा करने की 5 जुलाई। पर मैं आप लोगों को हिंट देना चाह रहा हूँ क्योंकि मैं खुद गवर्नमेंट ITI में टीचर हूँ, परीक्षा संबंधित सारी डील करता हूँ और ये चालान वगैरह भी बनाना पड़ता है जिसमें ये प्रत्येक स्टूडेंट का डेटा लिखना पड़ता है। अगर 3000 स्टूडेंट हैं तो यहाँ पर 3000 डेटा लिखने पड़ते हैं, तो इसमें थोड़ा सा समय लगता है और चालान बनाने में, बैंक में जमा करने में समय लगता है। तो इसलिए आप लोग जो है 30 जून से पहले पहले अगर आप जमा कर देंगे तो आप भी सुने जो है रिलैक्स हो जाएंगे कि मेरी फ़ीस जो है कॉलेज में जमा हो गई है, अब मैं रिलैक्स होकर तैयारी कर सकता हूँ एग्ज़ाम की। अगर आप लास्ट समय में जो है फ़ीस देने जाएंगे और वो कहेंगे कि हम फ़ीस चालान के थ्रू जमा कर चुके हैं, तो आप लोग जो है वहाँ पर अधर में लटक जाएंगे और आप लोगों का जो है फ़ीस की वजह से एग्ज़ाम नहीं देने दिया जाएगा। तो आप लोग जल्दी से जल्दी अपने कॉलेज में फ़ीस जमा कर दें। सेकंड अपडेट है, आशा करते हैं ये भी अपडेट बहुत महत्वपूर्ण है। यदि आपको एग्ज़ाम फ़ीस नहीं देंगे तो आप एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे, तो एग्ज़ाम देने के लिए आपको फ़ीस की ज़रूरत है। फ़ीस जो है ऑफलाइन, एक ऑफलाइन लगेगी प्रैक्टिकल फ़ीस और दूसरी ऑनलाइन लगेगी CBT fees. दोनों फ़ीस जो है आपको कॉलेज में बता दिया गया होगा और कॉलेज से आप लोग संपर्क करते हुए अपनी फ़ीस जमा करा दें। सेकंड अपडेट हो गई। थर्ड अपडेट भी बहुत महत्वपूर्ण है जो मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलता हूँ, वहाँ से आप लोगों को बताता हूँ। देखिए जो है ncvtmis.gov.in, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है NCVT की। इसी ऑफिशियल वेबसाइट पे एक लिंक आया हुआ था, मैं आपको बता भी चुका था पहले वैसे, और फिर भी मैं आपको फिर से बता दे रहा हूँ। एक लिंक आया हुआ है NCVT की साइट पे, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। ट्रेनी में जाएंगे और ट्रेनी लिखा है ट्रेनी वेरिफिकेशन B4HT। तो ट्रेनी वेरिफिकेशन B4HT मतलब हॉल टिकट से पहले, एडमिट कार्ड से पहले आप लोग एक बार ट्रेनी वेरिफिकेशन ज़रूर कर लें। यदि आपका कोई डेटा सही नहीं है, कोई डेटा गलत है, तो आप लोग उसको करेक्शन के लिए जो है 30 जून तक अप्लाई कर सकते हैं। 30 जून तक जो है आप लोग अप्लाई करके कॉलेज जाके करेक्शन करा लें। अगर आप अभी करेक्शन नहीं कराएंगे, 2021 वाले जो बच्चे हैं अगर अभी करेक्शन नहीं करा पाएंगे तो उनके एडमिट कार्ड में गलत एंट्री आएगी, जिसके कारण उनका एग्जाम में दिक्कत हो सकती है। और बाद में जब उनकी मार्कशीट बनेगी, सर्टिफिकेट बनेगा ITI का, तब भी उनका जो है गलत एंट्री आएगी, तो फिर बाद में वो सुधार नहीं होगा। तो जो छात्र जिन छात्रों के नाम में, पिताजी के नाम में, डेट ऑफ बर्थ में, माताजी के नाम में अगर कोई करेक्शन है तो करेक्शन करा लें। इस लिंक पे क्लिक करके जो भी एंट्री होगी, इस लिंक पे मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पर ट्रेनी का नाम मांगा जाएगा और रजिस्ट्रेशन नंबर मांगा जाएगा। रजिस्ट्रेशन नंबर आपको कॉलेज से मिल जाएगा, कॉलेज में जाकर रजिस्ट्रेशन नंबर ले लें, अपना नाम डालें और नेक्स्ट करें। नेक्स्ट करने के बाद OTP आएगा, OTP आने के बाद सारी डिटेल खुल जाएगी। अगर करेक्ट है तो करेक्ट वाले पे टिक लगा दें, अगर कोई इनकरेक्ट है तो इनकरेक्ट वाले पे टिक लगा के और डॉक्यूमेंट्स लगा के, जैसे अगर डेट ऑफ बर्थ गलत है, नाम गलत है, पिताजी का माताजी का नाम गलत है, तो 10th का जो है मार्कशीट अपलोड करके उसको सबमिट कर सकते हैं। तो सबमिट करने के बाद कॉलेज जाएँ, कॉलेज में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट दिखाकर अपना करेक्शन कंप्लीट करा लें। तो ये है जो है थर्ड अपडेट है। चलते हैं फोर्थ अपडेट पर। अब देखिए फोर्थ अपडेट आई है, तो फोर्थ अपडेट ये है, अगर देखिए आपके एग्ज़ाम आए हैं तो एग्ज़ाम की तैयारी तो आपकी निश्चित बनती है कि अगर आप एग्ज़ाम की तैयारी नहीं करते होंगे, अगर एग्ज़ाम आ गए हैं सर पर, तो आप लोग फेल भी हो सकते हैं। तो एग्ज़ाम तैयारी कराने के लिए मेरे चैनल पर मैं खुद मॉडल पेपर आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। बहुत सारे बच्चे मॉडल पेपर नहीं देख रहे हैं, तो आप लोग यूट्यूब पर सर्च करेंगे मेरे चैनल का नाम ITI 360 degree search करने के बाद आप लोग चैनल पर जाएंगे। चैनल पर जाने के बाद आप लोग यहाँ पर जो है वीडियोज़ में जाएंगे। वीडियोज़ में जाने के बाद देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का model paper number 3, engineering drawing का मॉडल पेपर नंबर 3 और यहाँ पर देख सकते हैं एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का मॉडल पेपर नंबर 2, एम्प्लॉय और इंजीनियरिंग ड्राइंग का model paper number 2, employability skill का मॉडल पेपर नंबर 1 और इंजीनियरिंग ड्राइंग का मॉडल पेपर 1। मतलब जो है थर्ड अपडेट, फोर्थ अपडेट में थर्ड ये है कि आप लोगों का ED का और ES का, ये ED और ES first year के लिए ऑल इंडिया सभी ट्रेड के लिए कॉमन रहता है, सेम सिलेबस रहता है, तो सभी छात्र इसे पढ़ सकते हैं फर्स्ट ईयर के। और इसमें तीन तीन जो मॉडल पेपर हैं वो मैं चैनल पर अपलोड कर चुका हूं और आगे भी अपलोड करता रहूँगा। तो आप लोग इन मॉडल पेपर से तैयारी करेंगे तो 100% गारंटी है कि आप लोग जो है अच्छे नंबर लेके आएंगे और अच्छे नंबर के साथ साथ जो है जो आप लोग हो सकता है कि 100% सही करके आएँ। EWES में एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में 50 मार्क्स का है तो हो सकता है 50 मार्क्स सही करके आए। और जो ED है 12 मार्क्स का है, 12 नंबर का आएगा, 6 क्वेश्चन आएंगे, तो हो सकता है आप लोग 6 क्वेश्चन सही करके आएँ। तो आप लोग तैयारी करते रहिए, मॉडल पेपर और भी आते रहेंगे। कोशिश करूंगा मैं और भी ट्रेड के जो है मॉडल और भी जो है आप लोगों के लिए मॉडल पेपर प्रोवाइड करूं। आशा करते हैं कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और साथ में ही आप लोग ये जानकारी अपने दोस्तों में फॉरवर्ड करिए ताकि उनके भी परीक्षा से संबंधित कोई भी अपडेट जो है वो ना छूटे। उन्हें भी चैनल के बारे में बताइए, क्योंकि इस चैनल पर सारी चीज़ें निःशुल्क में और सारी चीज़ें ऑथेंटिक आपको 100% सही ऑर्डर के साथ दिखाई जाती हैं। आशा करते हैं कि आप लोग ऐसा ज़रूर करेंगे, अपने दोस्तों में शेयर करेंगे। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक सभी छात्रों को बहुत बहुत धन्यवाद।